नमस्कार दोस्तों, मैं आपका अपना श्रवण CLC Sikar से। आप सभी जानते हैं जिस थीम पे आज के कुछ सालों पहले, 28 साल पहले जो बीज मैंने CLC रूपी पेड़ का लगाया था, जो आज वास्तव में पेड़ बन गया, उसका एक ही मकसद था कि टैलेंट को पहचाना जाए, उसको पॉलिश किया जाए और उसकी वैल्यू मार्केट में साबित की जाए। किया है साहब, हजारों हजारों झोंपड़ियों को महलों में चेंज किया CLC ने। बस उन झोंपड़ियों में बैठे उस गुदड़ी के लालों को, उन झोंपड़ियों में बैठी खोपड़ियों को तलाशने के लिए हर साल हम एक एग्ज़ाम का आयोजन करते हैं, जिसका नाम पहले होता था DTSC, अब नाम मॉडिफाई हो गया। छोटा बेटा समर अपना MBA करके आया तो उसने कहा कि नहीं साहब, चीज़ें अपडेट करनी है। ठीक है भाई, समय के साथ चलना श्रवण की आदत है, फितरत है और मेरा एक शौक भी है। CLC एक एग्ज़ाम करा रहा है Techno 2023, talent exploring CLC national olympiad 2023। इसको 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 का बच्चा दे सकता है। 3 फेज में एग्जाम हो रहा है। 13 नवंबर को पहला फेज हो गया। अब अगला फेज हमारा है वो 20 नवंबर को है। SIKAR, चूरू, झुंझुनू, अलवर, जयपुर, नागौर, अजमेर। एग्जाम का पैटर्न ऑब्जेक्टिव है। एग्जाम में 5, 6, 7, 8 में नेगेटिव मार्किंग नहीं है। 9, 10, 11, 12 में इसकी नेगेटिव मार्किंग है। एग्जाम का कोई चार्ज नहीं है। एग्जाम फ्री ऑफ कॉस्ट है। और 20 नवंबर को जो एग्जाम है उसका रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन, रजिस्ट्रेशन का ऑनलाइन है। उसका लास्ट फ्राइडे यानी 18 नवंबर की शाम 5 बजे तक आप ऑनलाइन जाके इसमें अपना अप्लाई कर सकते हैं। ओके डियर, तो ये एक सूचना आपके पास है। तो मैं तो अपील करना चाहूँगा कि जो भी इस वीडियो को देख रहा है, आप चाहे कहीं के बच्चे हों, 20 तारीख को सेंटर SIKAR, चूरू, झुंझुनू, नागौर, अलवर, जयपुर, अजमेर में है। एग्जाम किसी जिले का बच्चा दे सकता है। उसके बाद 4 दिसंबर को पूरा हरियाणा, दिल्ली का एक सेंटर बुरारी और राजस्थान के बचे हुए डिस्ट्रिक्ट जो हैं उनके बच्चे इस एग्जाम को दे सकते हैं। बाकी देश का कोई बच्चा इस एग्जाम का ऑनलाइन फॉर्म भर के आप सेंटर पे जाएंगे, सेंटर की चॉइस करके उस सेंटर पे एग्जाम देने आ सकते हैं। दोस्तों, एग्जाम का कोई चार्ज नहीं है। पुरस्कार बड़े अच्छे हैं इसके, 1.25 करोड़ का नगद पुरस्कार है, लगभग 25 करोड़ की स्कॉलरशिप है और 5 बच्चों का एक फॉरेन ट्रिप है। वो तो तभी हम देंगे, बहुत क्लियर कर देता हूं, जब आपका एडमिशन हमारे पास होता है। बाकी 5000 बच्चों का सम्मान समारोह भी होगा जो केवल SIKAR में होगा। वो 20 दिसंबर को जब इस एग्जाम का रिजल्ट आएगा तब आपको बता दिया जाएगा कि किस रैंक के बच्चे का पुरस्कार क्या है। वो एक किट होता पूरा एक पुरस्कार का, वो उस बच्चे को दिया जाएगा। तो दोस्तों, CLC यज्ञ करने जा रही है। मैं तो इतना ही निवेदन करना चाहूँगा, अपील करना चाहूँगा, इस यज्ञ के आप हिस्सेदार बने, इस यज्ञ में भागीदार बने, यज्ञ करके अपने सपनों को बड़ा भी करें और पूरा भी करें। मैं फिर से कहता हूँ, अपने सपनों को बड़ा भी करें और पूरा भी करें। ओके डियर, और, और आप इस पे कुछ पूछना चाहते हैं तो 95 212 36 555 राजेश जांगिड़ हमारे इसके इंचार्ज है, आप उनसे बाई टेलीफोनिक बात भी कर सकते हैं। और फॉर्म कहाँ भरा जाएगा, मूल बात ये CLC Tecno dot com, अगली सारी इंफॉर्मेशन जो है C L C techno dot com पे है। वहाँ 20 पेज की एक इंफॉर्मेशन बुकलेट भी है जो आप सॉफ्ट कॉपी में पढ़ सकते हैं। रूल्स क्या है और गाइडलाइन क्या, दो चीजें हैं, एक गाइडलाइन है, एक रूल है। वो कहते हैं ना, एक अधिकार है, कर्तव्य है, बस एक गाइडलाइन है, एक रूल है, वो सारा आपको वहां मिल जाएगा। ओके डियर, तो आप सबके सपनों को और बड़ा करने के लिए आपके अपने CLC वचनबद्ध है, वचनबद्ध रहेगी। आपका श्रवण जीता बच्चों के लिए है, जिंदगी बच्चों के साथ है, जिंदगी के बाद भी दोस्तों सब CLC है। वो कहते हैं ना, जीवन के साथ भी CLC है, जीवन के बाद भी CLC है। नमस्कार, जय CLC.